नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sumit Rathi, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। अच्छा दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी जो ना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। इसके अंदर में हम बहुत छोटी-छोटी चीज़ें और बहुत जो हमारी रेगुलर तैयारी है उनका मतलब हमें एक सामंजस्य बनाना पड़ता है। हमने कुछ पढ़ा और हम भूल गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी किसी वीडियो में देखा और हम भूल गए, वो एक दिक्कत होती है। तो देखो, आपके लिए जो मेरी कमिटमेंट है उसमें कभी कोई कमी रही नहीं है और उसी कमिटमेंट को मैं फिर से दिखाने दोबारा से आ गया हूं आप लोगों के लिए। मेरी जो वीडियो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, किसी वीडियो के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं काट के आपके सामने लेके आऊंगा, वो बाइट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पूरा वीडियो दोबारा ना देखना पड़े। सो ये अगेन मेरा जो कमिटमेंट है आपके प्रति, तो ये उसका एक प्रमाण मैं देना चाहता हूं, मैं और कुछ आपके लिए करना चाहता हूं। सो दोस्तों प्लीज इन चीजों को लाइक कीजिएगा, इनको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। जितना प्यार आपने मुझे दिया इनको भी, इन वीडियोस को भी इतना प्यार दीजिएगा। एंड साथ साथ दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे साथ मिलके यूपीएससी को एक साल में क्रैक करना चाहते हैं तो मैं आपको अश्योरेंस दे रहा हूं, हम करके दिखाएंगे। और उसके लिए आप जुड़िए अनअकैडमी के साथ में प्लस कोर्स में। तो प्लस कोर्स में जब आप एनरोल करें तो बात कर लीजिएगा, सिंपल बोल दीजिएगा कि आप कोड यूज करना चाहते हैं SUMIT10। SUMIT10 कोड जब आप यूज करेंगे दोस्तों SUMIT10, तो आपको मिलेगा मेरा गाइडेंस। पूरी यूपीएससी की तैयारी में आप मेरे साथ रहोगे, मैं खुद आपको गाइड करूंगा इस यूपीएससी की तैयारी में और इंश्योर करेंगे कि विद इन 1 ईयर हम इस अनअकैडमी, इस यूपीएससी के एग्जाम को क्रैक कर सकें। साथ ही साथ आप सभी बच्चों से निवेदन करूंगा, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल आपको पीछे दिख रहा है, इससे भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Let's crack it.
Mechanical division, mechanical मतलब स्ट्रेंथ के आधार पर, स्ट्रेंथ के आधार पर भी हम बांटते हैं। देखो कैसे, हम ऊपर वाला भाग जो वो हार्ड है, रॉकी है, सॉलिड है, सॉलिड मतलब लिथो, इसीलिए सबसे पहला जो नाम आता है मेरे पास होता है lithosphere. मैं ये किसके ऊपर बात कर रहा हूं, मैं mechanical स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा हूं। तो पहला मैंने बांट दिया lithosphere, जो ऊपरी भाग होता है उसको हिंदी में भी lithosphere को lithosphere ही लिखते हैं। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि मेरा नाम हिंदी में है, इंग्लिश में Sumit Rathi, हिंदी में Sumit Rathi, इंग्लिश में मैं बराक ओबामा नहीं हो जाऊंगा, नाम नाम ही रहेगा। अभी कुछ चीजें हैं, नाम सेम ही रहेंगे। lithosphere को lithosphere ही लिखोगे, दूसरा आएगा asthenosphere, फिर मेसोस्फीयर और फिर है बैरीस्फीयर। अब ये कैसे होते हैं, कहां कहां होते हैं ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको मैं आपको पढ़ाऊंगा। समझ में आ रही बात? ऐसे इसको डिवाइड करते हैं। अब जनरली होता क्या है वो मैं आपको बता दूं। जो ऊपरी भाग होता है ना पृथ्वी का, ये ऊपरी भाग जो होता है, जो सॉलिड होता है, ठीक है, सो जीरो से लेकर लगभग 100 किलोमीटर के आसपास का जो भाग होता है ये सॉलिड होता है, रिजिड होता है। और इसी भाग को हम क्या बोल देते हैं, इसी भाग को हम बोल देते हैं lithosphere. क्या बोल देते हैं? lithosphere, ठीक है। ये वाला भाग जीरो से लेकर 100 किलोमीटर का जो होता है इसको हम बोलते हैं lithosphere. लिथो में पहला जो वर्ड है ना लिथो, लिथो का मतलब क्या होता है पता है? रॉक, चट्टान, तो पृथ्वी का ऊपरी भाग चट्टानी है, है ना। इसके अंदर क्या क्या होती है, इसके अंदर देखो पूरी की पूरी तो क्रस्ट है। इस lithosphere के अंदर में मैं लिख देता हूं यहां पर, lithosphere में पूरी की पूरी तो क्रस्ट शामिल है, जिसमें कॉन्टिनेंट और ओशियन वाली दोनों, कॉन्टिनेंट ओशियन वाली दोनों, साथ ही साथ में क्रस्ट के साथ साथ इसमें मेंटल का ऊपरी भाग भी आता है, अपर मेंटल वो भी आता है इसमें। उसके बाद जो बच गया मेंटल का भाग जो बचता है, 100 से लेकर लगभग लगभग अगर मैं बात करूं तो 400 तक आ जाओ, ठीक है, ये 100 तक था, 100 से लेकर 400 तक आ जाओ। ये कैसा होता है, ये प्लायबल होता है। प्लायबल मतलब आपने पिघला हुआ प्लास्टिक देखा, ऐसा होता है, ठीक है। वो भाग जो होता है इसको हम बोलते हैं asthenosphere. क्या बोलते हैं दोस्तों, this is known as asthenosphere, ठीक है। इस जोन को हम asthenosphere बोलते हैं। 400 के नीचे जितनी भी क्रस्ट ये मेंटल आपकी बचती है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, 400 से लेकर जितना भी बचता है, लगभग 400 से लेकर ये 2900 के आसपास तक होता है, तो इसको हम क्या बोल देते हैं दोस्तों, this is nothing but known as the mesosphere, ठीक है। समझ आ रहा है दोस्तों। 400 से लेकर 2900 के आसपास जो है हमारे पास, ये फिर क्या होता है दोस्तों, इसमें अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो यहां पर होता है हमारे पास मेसोस्फीयर। और इसके बाद जो ये लोअर भाग होता है, आप सभी को पता है, इसके अंदर पूरा कोर वाला भाग होता है, ये पूरा कोर, कंप्लीट कोर, कोर का जो भाग होता है ना, ठीक है, इस सारे भाग को हम क्या बोल देते हैं आपका बैरिस्फीयर। अब ये डिवीजन किसके आधार पर किया हमने, mechanical डिवीजन किया हमने। Mechanical डिवीजन मतलब हमने देखा है कौन कैसा है, ठोस है, द्रव है, किस प्रकार का है, ठीक है। सो ऊपरी भाग रिजिड था 0 से 100 किलोमीटर का, मैंने बोल दिया lithosphere. उसके बाद 100 से 400 कैसा था, प्लायबल, पिघला हुआ प्लास्टिक होता है ना ऐसा, क्या नाम दे दिया मैंने बताओ, मैंने इसको नाम दे दिया asthenosphere. जब मैं बात करूंगा मेसोस्फीयर की तो मैं बात करूंगा 400 से लेकर 2900 किलोमीटर के आसपास के रीजन की, और कोर वाला जो पूरा भाग होता है ना, इसको हम बोल देते हैं bryophere. This is the mechanical division of earth. ये मैं पृथ्वी का मैंने mechanical डिवीजन कर दिया है। तो ये समझ में आ गया, डन। तो दोनों का आप कंपैरिजन कर देते हैं। अब मैं दोनों को कंपेयर कर रहा हूं यहां पे। देखो ऐसे तो हम बोल देते हैं क्रस्ट, मेंटल और कोर, ऐसे बोलते हो ना, ऊपरी भाग ऐसे बांट दिया हमने क्रस्ट, फिर बोल दिया हमने सर ये ऐसे ऐसे बांट लेते हैं ना, ठीक है, वैसे इसमें अलग तरीके से दिखाया है। तो आप देख लो जो क्रस्ट का ऊपरी जो भाग होता है ना lithosphere, इसमें क्रस्ट प्लस अपर जो मेंटल होता है ये आता है। बच गया जो मेंटल उसको हम क्या बोल देते हैं, मैंने आपको बताया, ठीक है, मेसोस्फीयर और उसमें बांट लेते हैं, तो इस प्रकार से है। तो इसके अंदर पूरा प्रॉपर उसको स्केल करके नहीं दिखाया हुआ है, बट ये तरीका, ये मेथड आप याद रखेंगे तो बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट आपको जो है समझ में आएगा, कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको नहीं होगी।
This is clear. सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज आपको याद रखनी है इस पूरे में से, वो ये बात याद रखनी है कि lithosphere का मतलब क्या होता है। तो जब भी याद रखना, जब भी मैं ये वर्ड लिखूंगा ना आपके सामने, एक वर्ड मैं लिख रहा हूं दोस्तों, जब भी ये वर्ड लिखा जाएगा इसका मतलब आपको पता होना चाहिए क्या, lithosphere. जब भी मैं आपको कहूं, अभी हिंदी में, हिंदी में ऐसे लिख देना इसको, देखो lithosphere, वो हिंदी में जो लिखते हैं बस वैसे ही लिखना है lithosphere. जब भी मैं वर्ड लिखूंगा आप बोलोगे सर इसके अंदर क्या क्रस्ट तो है ही है, प्लस क्या होगा दोस्तों इसमें अपर पार्ट ऑफ मेंटल, कि मेंटल का ऊपरी भाग। अभी जो क्रस्ट है इसमें भी दो भाग होते हैं, आपको पता है क्रस्ट के अंदर में कौन कौन से, तो इज इक्वल टू क्या हो गया, इसके अंदर आ गया ओशियोनिक क्रस्ट, साथ ही साथ में क्या इसमें आ गया ओशियोनिक क्रस्ट के साथ साथ आपका ओशियोनिक क्रस्ट के साथ साथ इसमें आ गया आपके पास कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, और साथ साथ में आ गया मेरे पास क्या, अपर मेंटल। देखो ये बात याद रखना, ये चीज आगे आपके लिए काम की होगी, ठीक है, आगे ये बात आपके लिए काम की होगी। सो, ये चीज है दोस्तों, आपका mechanical स्केल है। और यहां पर ये अगर मैं बात करूं तो दिस इज द स्ट्रक्चर, ये हमारा स्ट्रक्चर है पूरा पूरा कंप्लीट। तो यहां तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार से हम पृथ्वी को अलग-अलग तरीकों से डिवाइड करते हैं।